नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fit World Health Care में। और आज हम जानेंगे खांसी की समस्या में प्राचीन काल से इस्तेमाल की जाने वाली अद्भुत आयुर्वेदिक औषधि सितोपलादि चूर्ण के बारे में। सितोपलादि चूर्ण के औषधीय गुण एवं विशेष उपयोग। सितोपलादि चूर्ण को बनाने में मिश्री, वंशलोचन, पीपली, छोटी इलायची के बीज और दालचीनी जैसे अत्यंत लाभकारी द्रव्यों का इस्तेमाल किया जाता है। इस चूर्ण का सेवन 2 ग्राम यानी लगभग आधी टीस्पून की मात्रा में किया जाता है, सुबह शाम 6 ग्राम घी और 1 ग्राम शहद के साथ, या फिर केवल शहद के साथ भी इसका सेवन किया जा सकता है। सितोपलादि चूर्ण एक क्लासिकल आयुर्वेदिक फॉर्मूला है जो कि बहुत ही आसानी से ऑनलाइन एवं ऑफलाइन उपलब्ध हो जाता है। सितोपलादि चूर्ण का सेवन करने से श्वास रोग, खांसी, क्षय रोग, हाथों पैरों में जलन, भूख ना लगना, जिह्वा की शून्यता यानी जब शब्द साफ ना बोले जा रहे हों, पसली का दर्द और बुखार जैसी स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं में अत्यंत लाभ मिलता है। यह चूर्ण बढ़े हुए पित्त को शांत करता है, कफ को घटाता है, भूख को बढ़ाता है, जठर अग्नि को तेज करता है और पाचक रस को उत्तेजित कर भोजन को पचाता है। जब पित्त बढ़ जाने की वजह से कफ सूख कर छाती में बलगम जम जाता है, प्यास ज्यादा लगती है, हाथों पैरों में और शरीर में जलन होती है, खाने की इच्छा खत्म हो जाती है और मुंह से खून गिरने लगता है, तो इस स्थिति में sitopaladi churna का सेवन अत्यंत फायदा करता है। कभी-कभी व्यक्ति को विशेष रूप से रात के समय थोड़ा बुखार आता है और बुखार होने के कारण शरीर निर्बल, दुर्बल तथा क्रांतिहीन हो जाता है, तो इस स्थिति में भी sitopaladi चूर्ण विशेष लाभदायक है। बच्चों को जब सूखा रोग हो जाए तो बच्चा कमजोर और निर्बल हो जाता है, साथ ही साथ थोड़ा बुखार और खांसी भी बनी रहती है। इस समस्या में बसंत मालती रस स्वर्ण युक्त की 10 गोली को खरल में अच्छे से कूट कर उसमें 20 ग्राम sitopaladi चूर्ण और 5 ग्राम प्रवाल भस्म मिलाकर बच्चे को शहद के साथ दें, 1 ग्राम की मात्रा में दिन में 2 बार। नियमित रूप से इसका सेवन करने से समस्या ठीक हो जाती है। जब जुकाम बिगड़ जाता है तो sitopaladi चूर्ण का इस्तेमाल किया जाता है। ज्यादा सर्दी लगने की वजह से या कुछ ठंडा खा लेने की वजह से ज्यादातर लोगों को जुकाम की समस्या हो जाती है और कभी-कभी यह जुकाम रुक भी जाता है। इसका कारण यह है कि जुकाम होते ही यदि सर्दी रोकने के लिए शीघ्र ही उपाय किया जाए तो कफ सूख जाता है और परिणाम यह होता है कि सिर में दर्द, सूखी खांसी, थकावट, आलस्य, भारीपन और भोजन में रुचि रहते हुए भी खाने की इच्छा ना होने जैसे अनेक उपद्रव होने लगते हैं। ऐसी स्थिति में 2 ग्राम sitopaladi चूर्ण को 10 ग्राम शरबत बनस्फा के साथ देने से बहुत लाभ होता है, क्योंकि यह रुके हुए दूषित कफ को पिघलाकर बाहर निकाल देता है और इससे होने वाले उपद्रवों को भी दूर करता है। अगर कोई व्यक्ति फेफड़ों से संबंधित समस्या से बहुत समय से परेशान है तो वह खरल में बसंत मालती रस स्वर्ण युक्त की 25 से 30 गोली और चंद्रामृत रस की 40 गोली डालकर अच्छे से पीस ले। फिर इसमें 60 ग्राम sitopaladi चूर्ण, 5 ग्राम टंकण भस्म और 5 ग्राम अभ्रक भस्म डालकर अच्छे से मिलाए और इस मिश्रण का सेवन करे। 3 ग्राम यानी लगभग आधी टीस्पून की मात्रा में दिन में 2 बार शहद के साथ। निरंतर इसका सेवन करने से दो से तीन महीने में समस्या पूर्ण रूप से सही हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप निश्चिंत होकर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए Fit Worldhealthcare को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।